प्रिय विद्यार्थियों, आज की इस कड़ी में उर्दू की प्रसिद्ध कथा लेखिका रजिया सज्जाद जहीर की कहानी नमक को पढ़ेंगे और समझेंगे। लेकिन कहानी समझने से पहले लेखिका के बारे में जान लेते हैं, जिससे कहानी समझने में हम लोगों को आसानी होगी। रजिया सज्जाद जहीर मूलतः उर्दू की कहानी की लेखिका हैं। इनका जन्म अजमेर शहर में हुआ था। रजिया ने आरंभिक शिक्षा से लेकर कला स्नातक तक की शिक्षा अपने घर पर ही रहकर प्राप्त की थी। उसके बाद उनका विवाह सज्जाद जहीर नामक व्यक्ति से हुआ था। विवाह के बाद अजमेर से वे इलाहाबाद आ गई और वहाँ से उन्होंने उर्दू में स्नातकोत्तर की परीक्षा उत्तीर्ण की थी। रजिया सज्जाद जहीर अजमेर से लखनऊ आई और वहाँ करामत हुसैन गर्ल्स कॉलेज में अध्यापन कार्य करने लगी। सन 1965 में उनकी नियुक्ति सोवियत सूचना विभाग में भी हुई। आधुनिक उर्दू कथा साहित्य में रजिया का महत्वपूर्ण स्थान है। उन्होंने कहानी और उपन्यास दोनों लिखे हैं और साथ ही उर्दू में बाल साहित्य की भी रचना की है। मौलिक सर्जन के साथ साथ उन्होंने कई अन्य भाषाओं से उर्दू में कुछ पुस्तकों के अनुवाद भी किए हैं। रजिया की भाषा सहज, सरल होने के साथ साथ मुहावरेदार भी है। उनकी कुछ कहानियाँ देवनागरी में भी अनुवादित हो चुकी हैं। रजिया सज्जाद जहीर की कहानियों में सामाजिक यथार्थ और मानवीय गुणों का सामंजस्य दिखाई देता है। उनकी कहानियों में सामाजिक सद्भाव के साथ ही धार्मिक सहिष्णुता भी दिखाई देती है। रजिया की कहानियों में हिंदू मुस्लिम सद्भाव और संबंधों को बढ़ावा मिलता है।
आधुनिक संदर्भ में बदलते हुए पारिवारिक मूल्यों को उभारने का उन्होंने सफल प्रयास किया है। उनकी कहानियों की यात्रा सहज सरल होने के साथ साथ मुहावरेदार है, जिसे पढ़ने के बाद आप सभी पाठकों को, आप सभी विद्यार्थियों को सहज रूप से ही कहानी से जुड़ने का अवसर प्राप्त होगा और आप खुद उससे जुड़ भी जाएंगे। उनकी कहानियाँ में कुछ कहानियों को मैं यहाँ लेता हूँ, जैसे मेहमान रहमत या जहमत, उनकी बहुत ही मशहूर कहानियाँ हैं। जर्द गुलाब, सुल्तान सलाहुद्दीन बादशाह आदि है। हम लोग उनकी कहानी जिसको आज हम लोग पढ़ेंगे उसका शीर्षक नमक है। उन्हें बहुत सारे पुरस्कार भी मिले। उन पुरस्कारों में सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार, उर्दू अकादमी उत्तर प्रदेश से अखिल भारतीय लेखिका संघ अवार्ड प्रमुख है। रजिया सज्जाद जहीर एक ऐसी लेखिका हैं जिन्हें पढ़ना और समझना आज के संदर्भ में उतना ही आधुनिक है जितना उस समय जब वो यह कहानी लिखी गई थी। विद्यार्थियों, आज हम लोग नमक कहानी पढ़ेंगे। पाठ पढ़ने से पहले पाठ के बारे में जानने का प्रयास करते हैं कि आखिर नमक कहानी में ऐसी क्या बात है जो हम सबके पाठ्य पुस्तक में संकलित है और उसे हमें पढ़ना क्यों आवश्यक है, उससे किन मानवीय मूल्यों को हमें सीखने का अवसर प्राप्त होगा और हम अपने जीवन और व्यवहार में किस प्रकार उस कहानी को उतार सकेंगे जिससे हमारा समाज, हमारा देश एक अच्छा समाज और एक अच्छा देश बन सके, एक अच्छा नागरिक बन सके। तो आइए पहले हम उस नमक कहानी के बारे में आपसे बातचीत करते हैं। रजिया सज्जाद जहीर की नमक शीर्षक कहानी भारत पाकिस्तान विभाजन के बाद सरहद के दोनों तरफ के विस्थापित और पुनर्वासित जनों के दिलों को टटोलती एक मार्मिक कहानी है। विस्थापित और पुनर्वासित हमने आपको इसलिए कहा कि 1947 में जब भारत पाकिस्तान का विभाजन हुआ तो उस विभाजन में यह बात कही गई कि जिसे पाकिस्तान में जाके रहना है वो पाकिस्तान जा सकते हैं, जिन्हें हिंदुस्तान में आके रहना है उन्हें हिंदुस्तान आ सकते हैं।
उस समय लाखों संख्या में लोग इस पार और उस पार आए और गए। जो इस पार से उस पार गए, वो विस्थापित हो गए और उस पार से जो इस पार आए, वो भी विस्थापित हो गए। लेकिन जो यहाँ आए और वहाँ गए, दोनों जगह के हुक्मरानों ने, दोनों जगह के सत्तासीनों ने लोगों के रहने की व्यवस्था की। जब हम अपनी एक जगह से उखड़कर दूसरी जगह जाते हैं तो उसे हम पुनर्वसित कहते हैं और जब एक जगह से दूसरी जगह चले जाते हैं उसे हम विस्थापन कहते हैं। तो ये जो पूरी कहानी है, ये विस्थापन और उसके बाद वहाँ से जाकर वहाँ बसने की कहानी है, जिसमें दो दिलों की जो भीतर एक कसमसाहट है, उस कसमसाहट को भी इस कहानी में हम लोग देखेंगे। दिलों को टटोलने की कोशिश में अपने पराए देश प्रदेश की कई प्रचलित धारणाओं पर सवाल भी खड़े किए गए हैं। जब हम अपनी जगह से कहीं विस्थापित होते हैं, चाहे रोजी रोटी के लिए हो या किसी भौगोलिक कारणों से हो या किसी ऐतिहासिक कारणों से हो, जिस किसी कारण से भी हम विस्थापित होते हैं, कहीं न कहीं हमारे मन में हमारा वह गांव, हमारा वह देश, हमारा वह स्थान पूरे जीवन किसी कोने में पड़ा रहता है और जब भी परिस्थितियां अनुकूल होती है वह हमारे सामने उठकर खड़ा हो जाता है। तो इसलिए हम कहीं भी रहते हैं तो हम अपने गांव को याद करते हैं, वहाँ के खान पान को याद करते हैं, वहाँ के लोगों को याद करते हैं और यही जो स्मृतियाँ हैं वो सदैव हमारे साथ रहती है। विद्यार्थियों, विस्थापित होकर आई सिख बीबी आज भी लाहौर को ही अपना वतन मानती है और वह सौगात के तौर पर वहाँ का नमक लाए जाने की फरमाइश करती है। कस्टम अधिकारी इस पार भी हैं और उस पार भी हैं, तो कस्टम अधिकारी नमक ले जाने की इजाज़त देते हुए, जिसे ले जाना गैरकानूनी है, बॉर्डर के इस पार और उस पार नमक ले जाना प्रतिबंध है, उस स्थिति में दिल्ली को अपना वतन बताता है। इसी तरह भारतीय कस्टम अधिकारी सुनील दास गुप्ता का कहना है कि मेरा वतन तो ढाका है। राष्ट्र राज्यों की नई सीमाएं, रेखाएं खींची जा चुकी है और मजहबी आधार पर लोग इन रेखाओं के इधर-उधर अपनी जगह मुकर्रर कर चुके हैं। वे अपने मन से जो पहले बांग्लादेश में थे, वे हिंदुस्तान के बंगाल में आ गए हैं, या फिर जो अमृतसर में हैं, वो लाहौर चले गए हैं। ये धर्म के नाम पर इधर से उधर हुए हैं, लेकिन उनके मन में कहीं न कहीं अपने उस वतन की जो खास बात है, जो उसकी खुशबू है, वो उनके मन में हमेशा रहती है। इसके बावजूद ज़मीन पर खींची गई रेखाएँ उनके अंतर्मन तक नहीं पहुँच पाई है। राजनीतिक रूप से तो ज़रूर हम अलग-अलग हो गए हैं, लेकिन हम दोनों देश के नागरिक कहीं न कहीं एक दूसरे के लिए ज़रूर तड़पते रहते हैं। राजनीतिक यथार्थ के स्तर पर उनके वतन की पहचान बदल चुकी है, किंतु उनका दिल इस यथार्थ को, इस सच्चाई को स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं है। एक अनचाही और प्रीतिकर बाहरी बाध्यता ने उन्हें अपने अपने जन्म स्थान से विस्थापित कर दिया है। उनके दिलों पर कब्जा नहीं कर पाई। नमक जैसी छोटी सी चीज का सफर पहचान के इस पहलू को परत दर परत उधेड़ देता है। अपने जन्म स्थान के प्रति प्रेम जब तक सरहद के आर पार जीवित है, तब तक यह उम्मीद की जा सकती है कि राजनीतिक सरहदें एक दिन बेमानी हो जाएँगी। लेकिन यह भी देखने की बात है कि जो पीढ़ी विस्थापन के दंश को झेला है, उसके मरने के बाद क्या होगा? क्या वे बच्चे जो कभी लाहौर देखे ही नहीं, वे लोग जो कभी अमृतसर देखे ही नहीं, क्या उनके मन में भी लाहौर और अमृतसर के प्रति वही छटपटाहट रहेगी जो उस पीढ़ी के लोगों के दिलों में है? तो इस तरह के तमाम प्रश्न ऐसे हैं जो इस कहानी को पढ़ने के बाद हमारे मन में कहीं न कहीं उथल-पुथल मचाती है। लेकिन जब हम इस कहानी में आगे बढ़ते हैं तो और बहुत सारे प्रश्न हमारे सामने आएँगे जिससे हम आप लोगों से अभी बातचीत करेंगे। लेकिन लाहौर के कस्टम अधिकारी का यह कथन बहुत ही सारगर्भित है इस कहानी में। उनको आप लोगों को देखना चाहिए कि उनको यह नमक देते वक्त मेरी तरफ से कहिएगा कि लाहौर अभी तक उनका वतन है और दिल्ली मेरा, तो बाकी सब रफ्ता रफ्ता ठीक हो जाएगा। ये जो उम्मीद है, ये प्रत्येक मनुष्य के जीवन में आशा की उम्मीद है कि हम जिस परिस्थितियों में रह रहे हैं, आने वाला समय उस परिस्थितियों से ठीक कर देगा और हम जिस परिस्थितियों में रह रहे हैं, यह परिस्थितियाँ बदल जाएँगी। लेकिन क्या यह परिस्थितियाँ कभी बदली है या बदलने के लिए किसी ने प्रयास किया है?
ये बहुत बड़ा एक प्रश्न है। हम अपने मन में इस प्रश्न को लेकर पूरे जीवन जीते रहते हैं और अंतिम सांस तक हमारे मन में कहीं न कहीं अपने जन्म स्थान के प्रति, अपने लोगों के प्रति कसमसाहट रहती है। लेकिन क्या इस सवाल का जवाब हम लोग ढूंढ पाते हैं? लेकिन हम सभी जानते हैं कि आशा मनुष्य को हमेशा ताकत देती है, इसलिए हमें उसी ताकत के साथ आगे बढ़ने की आवश्यकता होती है। तो क्या नई पीढ़ी के आने पर यह उम्मीद बनी रहेगी? यह एक बड़ा सवाल है और इन सवालों का जवाब तो वक्त ही देगा। अभी फिलहाल आइए कहानी को समझने का प्रयास करते हैं। मुझे उम्मीद है कि कहानी की जो पृष्ठभूमि है, जिसे हमने अभी आपको समझाने का प्रयास किया, उसी पृष्ठभूमि के आधार पर आप इस कहानी के सार को भी समझने का प्रयास कीजिए और मुझे आशा है कि आप इस कहानी को ठीक ढंग से समझ पाएंगे। तो आइए समझते हैं नमक कहानी के सारांश को। कहानी शुरू होती है, सफिया अपने पड़ोसी सिख परिवार के यहाँ कीर्तन में गई थी। वहाँ एक सिख बीबी को देखकर वह हैरान हो गई, क्योंकि उसकी आंखें भारी भरकम, शरीर, वस्त्र आदि सब सफिया की मां की तरह थी। सफिया से प्रभावित होकर सिख बीवी ने उसके बारे में अपनी बहू से पूछा। जब उसे पता चला कि वह सुबह लाहौर जा रही है तो वह उसके पास आकर लाहौर की बातें करने लगी। उसने बताया कि वह विभाजन के बाद भारत आई थी, उनका वतन तो लाहौर ही है। कीर्तन समाप्त होने के समय सफिया ने लाहौर से कुछ लाने के लिए पूछा। उसने हिचकिचाहट के साथ लाहौरी नमक लाने के लिए कहा। लाहौर पहुंचने पर सफिया के भाइयों ने खूब खातिरदारी की। उससे मिलने वाले अनेक उपहार लेकर आए। उसके सामने सेर भर लाहौरी नमक की पुड़िया ले जाने की समस्या थी। पुलिस अफसर भाई ने नमक ले जाने को गैरकानूनी बताया तथा व्यंग किया कि भारत के हिस्से में विभाजन के समय अधिक नमक आया था। ले जाने की जिद की तो जांच का हवाला दिया था, बेइज्जती का डर दिखाया। वह प्रेम की चीज को शालीनता से ले जाना चाहती थी, परंतु भाई ने कानून की सख्ती के विषय में बताया तो अंत में वह रोने लगी। भाई सिर हिलाकर चुप हो गया। साफिया को लाहौर से रवाना होना था। उसने सारी रात पैकिंग की, सारा सामान सूटकेस में रख ली तथा नमक की पुड़िया ही शेष रह गई थी।
पर भावना के स्थान पर बुद्धि धीरे धीरे जब उस पर हावी हुआ तो उसने कीनू के ढेर के नीचे नमक की पोटली छिपा दी। उसने देखा था कि भारत से केले जा रहे थे तथा पाकिस्तान से कीनू आ रहे थे। कोई जाँच नहीं हो रही थी। इस तरह नमक सुरक्षित पहुँच जाएगा। फिर वह सो गई। वह माहौल और सगे संबंधियों के बारे में सपने देख रही थी। यहाँ उसके भाई, चाहने वाले दोस्त नन्हे नन्हे भतीजे भतीजियाँ सब याद आ रहे थे और वह यहाँ से जा रही थी। शायद फिर वह न आ सके। उसे इकबाल का मकबरा, लाहौर का किला, किले के पीछे डूबते हुए सूरज की नारंगी किरणें आदि दिखाई दे रही थी। अचानक उसकी आँखें खुल गई, क्योंकि उसका हाथ कीनू की टोकरी पर पड़ा था। उसके दोस्त ने कहा था कि यह हिंदुस्तान और पाकिस्तान की एकता का मेवा है। वह फर्स्ट क्लास वेटिंग रूम में बैठी थी। उसके भाई ने उसे दिल्ली तक का टिकट खरीद दिया था। वह सोच रही थी कि आसपास टहल रहे लोगों में सिर्फ़ वही जानती थी कि टोकरी की तह में कीनुओं के नीचे नमक की पुड़िया है। जब सामान कस्टम जाँच के लिए जाने लगा तो उसने फैसला किया कि मोहब्बत का तोहफा वह चोरी से नहीं ले जाएगी। उसने जल्दी से पुड़िया निकाली और हैंडबैग में रख ली। जब सामान जाँच के बाद रेल की तरफ़ चला तो वहाँ एक कस्टम अधिकारी की तरफ़ बढ़ी। वह खिचड़ी बालों वाला अधिकारी था। साफिया ने उसके बारे में पूछा। उसने हैरान होकर अपना वतन दिल्ली बताया। साफिया हैंडबैग मेज पर रख दी और नमक की पुड़िया निकालकर उसके सामने रख दी और उसे सब कुछ बता दिया। पुड़िया को अच्छी तरह लपेटकर उसके बैग में रख दिया और बोला कि मोहब्बत तो कस्टम से इस तरह गुजर जाती है कि कानून हैरान रह जाता है। उसने जामा मस्जिद की सीढ़ियों को सलाम देने को कहा और सिख बीबी को यह संदेश देने को कहा कि लाहौर अभी तक उनका वतन है और दिल्ली मेरा तो बाकी सब धीरे धीरे ठीक हो जाएगा। साफिया अटारी में भारतीय रेल में एक जैसी भाषा और गालियों के कारण कब लाहौर खत्म होने को है और कब अमृतसर शुरू हो गया, यह समझ नहीं पाई।
अमृतसर में कस्टम की जाँच शुरू हुई तो कस्टम के पास पहुँची तथा अपने पास नमक होने की पूरी बात सुनाई। इसने साफिया को साथ चलने को कहा। एक कमरे में जाकर कस्टम अधिकारी ने उसे बैठाया तथा दो कप चाय लाने के लिए एक पुलिस को ऑर्डर दिया। कस्टम ऑफिसर ने अपने मेज के दराज से किताब निकाली और साफिया को बैठने के लिए कहा और पुलिस को चाय लाने के लिए ऑर्डर दिया। उसके पहले पन्ने पर ही शमसुल इस्लाम की तरफ़ से सुनील दास गुप्त को प्यार के साथ ढाका 1946 लिखा था। सफिया के पूछने पर उसने अपने वतन का नाम ढाका बताया। जिस दिन वह भारत आ रहा था, उसे एक वर्ष पहले उसकी सालगिरह पर उसके दोस्त ने यह किताब दी थी। फिर वह कोलकाता से में रहकर पढ़ाई की तथा नौकरी करने लगे। कस्टम ऑफिसर ने बताया कि हम अपने वतन आते जाते थे। साफिया वतन की बात पर हैरान थी। विद्यार्थियों, मुझे पता है कि आप कहानी बड़े ध्यान से सुन रहे हैं। ये कहानी मैं आपको संक्षिप्त रूप में सुना रहा था, लेकिन यह कहानी इतनी ही नहीं है, अभी इसके आगे भी है। और आज की इस कड़ी में मैं ये कहानी इतनी ही आपको सुना पाया हूँ, लेकिन इसके आगे की बात अगली कड़ी में मैं आपको सुनाऊंगा। तो आइए अब अगली कड़ी में इस कहानी को सुनेंगे। तब तक के लिए आज ये कहानी यहीं तक। धन्यवाद।